नमस्कार दोस्तों, मैं Mohan Kumar स्वागत करता हूं आप सबों को और आप देख रहे हैं Creative Computer Study. आज के इस वीडियो में मैं Computer System यानी CPU के कंपोनेंट्स बताने वाला हूं और आज इसके आप पांच बातें जानने वाले हो। सबसे पहली बात, Computer System के कुल कितने इंटरनल कंपोनेंट्स होते हैं। दूसरी बात कि SMPS क्या है। तीसरी बात, hard disk, RAM, ROM क्या होते हैं। चौथी बात, motherboard कैसा होता है। और पांचवी और आखिरी बात करूँ तो motherboard में कौन सा कंपोनेंट कहाँ पर होता है, साथ ही इसे motherboard ही क्यों कहा जाता है, यानी कि motherboard को फादर बोर्ड या सिस्टर बोर्ड या ब्रदर बोर्ड क्यों नहीं कहा जाता है, motherboard ही क्यों कहा जाता है। तो वीडियो में बने रहिएगा। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर नोटिफिकेशन बेल पर क्लिक के ऑल को दबा दीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं, लेकिन हाँ, वीडियो पसंद आए तो एक लाइक करते हुए एक कमेंट जरूर डालिएगा। हमारा SYSTEM UNIT कुछ इस तरह का दिखता है। SYSTEM UNIT यानी कि बोलचाल की भाषा में हम लोग इसे CPU कह लेते हैं, बट CPU कहना गलत है। This is the system unit और ये इंटरनली कुछ इस तरह का दिखता है। इसमें बहुत सारे इंटरनल पार्ट्स होते हैं, कई तरह के पार्ट्स होते हैं, हर एक पार्ट्स का अलग अलग वर्क होता है और अलग अलग तरीके से इसकी कनेक्टिविटी होती है। तो हर एक चीज़ को हम लोग एक एक करके जानेंगे। तो इसके सबसे पहले पार्ट्स की मैं बात करूं तो वो पार्ट्स है आपका SMPS। SMPS दिखने में कुछ इस तरीके का होता है और इसका मतलब होता है स्विच मोड पावर सप्लाई, यानी कि SMPS का फुल फॉर्म। हमारे SYSTEM UNIT में यानी कि CPU जिसको हम लोग बोलते हैं बोलचाल की भाषा में, ये एक ऐसा कंपोनेंट है जो कि पूरे सिस्टम को पावर देने का काम करता है, यानी कि SYSTEM UNIT को मॉनिटर या अदर डिवाइसेस को नहीं। ये 220 वोल्ट एसी लेता है और फिर ये 3 से 12 वोल्ट डीसी में आउटपुट देता है। इसमें बात करूँ कहाँ से एसी दी जाती है तो एसी यहाँ से दिया जाता है जो कि बाहर की तरफ होता है और ये एसी वोल्टेज को कन्वर्ट करके डीसी में, देखिए यहाँ पे कई सारे वायर्स दिख रहे हैं और ये वायर्स 3 वोल्ट से 12 वोल्ट यानी अलग-अलग वोल्टेज लेवल के होते हैं। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि हमारे मदरबोर्ड्स में जितने कंपोनेंट्स लगे होते हैं या CPU के अंदर जितने भी कंपोनेंट्स देखते हैं आप या देखेंगे तो हर एक कंपोनेंट्स को अलग-अलग वोल्टेज लेवल की आवश्यकता होती है, सो डैट ये अलग-अलग वोल्टेज लेवल क्रिएट करता है। Computer System के अगले पार्ट्स की मैं बात करूँ तो वो है आपका CPU, जो कि Computer System का ब्रेन होता है और वो दिखने में कुछ इस तरह का होता है। ये Computer के सभी इंटरनल प्रोसेस को प्रोसेस करने का काम करता है। साथ ही साथ बिना CPU के हम लोग Computer पे कोई भी प्रोग्राम रन नहीं करा सकते हैं। ये इंटीग्रेटेड सर्किट होता है जिसे हम लोग चिप के नाम से भी जानते हैं। और एक इंटीग्रेटेड सर्किट की बात की जाए तो इसमें मिलियंस और बिलियंस छोटे-छोटे इलेक्ट्रिकल पार्ट्स होते हैं जो कि एक कॉम्प्लेक्स बॉक्स में कुछ इस तरीके से अरेंज होते हैं। आप इसमें देख सकते हैं कि कितने छोटे-छोटे पार्ट्स दिख रहे हैं बहुत सारे, और ये मिलियंस और बिलियंस की संख्या में होते हैं।
इंटरनली ये फिर तीन पार्ट्स में डिवाइडेड होते हैं, जो कि कुछ इस तरीके से है, एल यू, सी यू और रजिस्टर। एल यू का फुल फॉर्म होता है अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट, जिसका काम होता है कि Computer में जितने भी हम लोग अर्थमेटिकल या लॉजिकल ऑपरेशन करते हैं, अर्थमेटिकल कहने का मतलब है कि अंकगणितीय और लॉजिकल करने का मतलब है तार्किक, जैसे छोटा बड़ा इस तरह का कुछ है। और अर्थमेटिक कहने का मतलब प्लस माइनस जोड़ मल्टीप्लाई, ये तो आप लोग जानते ही होंगे। तो इसको ये एल यू परफॉर्म करता है। सी यू क्या करता है, तो सी यू का फुल फॉर्म होता है कंट्रोल यूनिट, यानी कि जो भी इंटरनल या एक्सटर्नल प्रोसेस हो रहा है उन सबको कंट्रोल करने का काम करता है, चाहे वो प्रिंटिंग का काम हो रहा है, टाइपिंग का काम हो रहा है या प्लेइंग म्यूजिक का काम हो रहा है। तो ये कुछ यहाँ तक ये अर्थमेटिकल और लॉजिकल ऑपरेशंस को भी कंट्रोल करने का काम करते हैं। अब बात आती है कि अर्थमेटिकल और लॉजिकल ऑपरेशन तो एल यू करता है, तो फिर सी यू उसको कंट्रोल कैसे करता है। तो इसको इस तरीके से समझ सकते हैं, जैसे हम लोग के घर में कोई पार्टी फंक्शन या शादी ब्याह होती है तो उसमें हर एक व्यक्ति अलग-अलग काम करता है, लेकिन उसको हमारे घर में कोई एक गार्जियन होते हैं, जैसे चाचा जी होते हैं, फूफा जी होते हैं, मामा जी होते हैं या पिताजी होते हैं, तो वो उसको बस एक नज़र रखते हैं, यानी कि एक कंट्रोलिंग सिस्टम उनके हैंड में होता है कि कौन सा काम किस पहले होगा, कौन सा काम बाद में होगा, कौन सा काम किस तरीके से होगा। तो that is work of C U. और इसी तरीके से रजिस्टर की बात करूँ तो रजिस्टर एक छोटा सा मेमोरी यूनिट होता है जो कि कम प्रोसेसिंग के दरमियान कुछ डाटा को स्टोर करने के लिए होता है। इसको इस तरीके से समझ सकते हैं, जैसे छोटे बच्चों को हम लोग प्लस माइनस करना सिखाते हैं, जैसे प्लस करना ही सिखाते हैं, और नाइन में यदि सेवन को प्लस करना है तो हम लोग जानते हैं कि सिक्सटीन होगा, लेकिन हम लोग कैसे उसे सिखाते हैं कि नाइन प्लस सिक्सटीन का सिक्स कैरी वन, या hindi वाले बोलते हैं हासिल एक।
सेवन।
उसको हम कहीं पे लिखते हैं कॉपी पे छोटे बच्चों को बताने के लिए, और जब हम लोग करते हैं तो उसे अपने माइंड में रखते हैं कैरी वन या हासिल एक। तो that is the small amount of memory that needed at the time of processing. अगले कंपोनेंट्स की बात करूँ तो वो है आपका RAM. RAM का मतलब होता है रैंडम एक्सेस मेमोरी, जो कि कुछ इस तरीके का दिखता है। RAM जो है किसी भी इंफॉर्मेशन को टेम्पररीली स्टोर करके रखता है और इसे हम लोग प्राइमरी मेमोरी यूनिट के नाम से भी जानते हैं, यानी कि ये Computer System का एक प्राइमरी मेमोरी यूनिट है। RAM जो है वो वोलाटाइल मेमोरी होता है। वोलाटाइल कहने का मतलब है कि नॉन परमानेंट मेमोरी, यानी कि इस मेमोरी में जो कुछ भी हम लोग काम करते हैं वो Computer System में परमानेंटली नहीं रहता है। यानी कि जब कभी भी हम Computer को शट डाउन करते हैं या उसका पावर ऑफ होता है तो इस मेमोरी के जो डाटा होते हैं वो लॉस हो जाते हैं। और इस तरीके से जब भी हम लोग Computer System को ऑन करते हैं तो जो भी डाटा या इंस्ट्रक्शंस है वो हार्ड डिस्क से जो है RAM में स्टोर्ड होता है। यानी कि RAM को हम लोग इस तरीके से समझ सकते हैं कि हमारा जब Computer System ओपन होता है और जो कुछ भी हमारे डिस्प्ले यूनिट पे चलते रहता है एक्चुअल वो RAM मेमोरी में वर्क करते रहता है। RAM तो हम लोग अच्छी तरीके से जानते हैं, जैसे मोबाइल फ़ोन्स भी हम लोग परचेज करते समय कहते हैं कि तीन जीबी का RAM है, चौंसठ जीबी का हमारा इंटरनल है। तो जो देखिए मेन स्क्रीन पे जब हम लोग काम करते रहते हैं, जो मोबाइल का भी मेन स्क्रीन जिस समय जो भी ऐप खुला रहता है वो RAM में ओपन होता है। इंटरनल मेमोरी की बात करूँ तो हार्ड डिस्क होता है जो कि सेकेंडरी मेमोरी के नाम से जाना जाता है, ये परमानेंट होता है। फर्दर हम लोग इसी वीडियो में आगे देखेंगे। RAM को हम लोग मेन मेमोरी या फिर केवल मेमोरी के नाम से भी जानते हैं। SYSTEM UNIT के अगले कंपोनेंट की बात करूं तो वो है आपका ROM। ROM यानी कि रीड ओनली मेमोरी, जो कि कुछ इस तरीके का दिखता है और ये इंफॉर्मेशन को परमानेंटली सेव करके रखते हैं। और जैसी परमानेंटली होगी कोई भी मेमोरी तो वो नॉन वोलाटाइल मेमोरी हो जाएगा, यानी कि हमारा Computer System जब बंद हो जाता है या ऑफ हम लोग कर देते हैं उसके बाद भी इसमें जो डाटा होता है वो सेफ रहते हैं। तो ऐसा कैसे होता है? तो Computer System के motherboard में एक सीमोस बैटरी होता है जो कि वो हमेशा चलता ही रहता है, चलता ही रहता है और इसको मेंटेन करके रखता है। अगली बात करूँ तो कहता है कि यहाँ से डाटा को या प्रोग्राम्स को जो इसमें स्टोर्ड होते हैं उसे केवल हम लोग रीड कर सकते हैं, उसे राइट नहीं कर सकते। यानी कि इसमें जो कुछ भी प्रोग्राम डाला हुआ है उसे हम लोग रीड तो करते हैं, यानी कि Computer हम लोग नहीं करते, Computer System करता है, यानी कि CPU करता है, इसको रीड तो करता है बट इसमें हम लोग कुछ राइट नहीं कर सकते, एडिट नहीं कर सकते हैं, इसलिए इसका नाम रीड ओनली मेमोरी है। अगली बात की जाए तो मैन्युफैक्चर जो होते हैं वो ROM के फाइल्स को यानी प्रोग्राम्स को उसके मैन्युफैक्चरिंग के टाइम पे ही जो भी प्रोग्राम्स इसमें डालना होता है वो डाल देते हैं और वो वन टाइम के लिए डालते हैं, उसे हम लोग एडिट नहीं कर सकते हैं। अगली बात वही की कही जा रही है कि ये नॉन वोलेटाइल मेमोरी यूनिट होते हैं क्योंकि हम लोग के पावर जो है टर्न ऑफ होने के बाद या शट डाउन होने के बाद भी इसमें जो प्रोग्राम्स होते हैं वो वैसे के ही वैसे रहते हैं, यानी कि डिलीट नहीं होते हैं। ROM से रिलेटेड अगली बात है तो जब कभी भी हम लोग Computer System को स्टार्ट करते हैं तो उसका जो स्क्रीन यानी कि जिसको हम लोग डेस्कटॉप बोलते हैं वो तुरंत से नहीं आता है। ऐसा मोबाइल फ़ोन में भी होता है कि मोबाइल फ़ोन को भी जब भी हम लोग ऑफ करने के बाद ऑन होते हैं तो सारे ऐप्स एट ए टाइम नहीं आते हैं, वो कुछ समय लेते हैं। तो उस समय पे क्या होता है, तो उस समय पे ऑपरेटिंग सिस्टम, मोबाइल के ऑपरेटिंग सिस्टम की बात की जाए तो वो एंड्रॉयड है, Computer की बात की जाए तो विंडो सेवन है, विंडो टेन है। ये मेन मेमोरी यानी कि RAM में जो है लोड होते रहते हैं। और उस समय जो बायोस के प्रोग्राम होते हैं, बायोस कहने का मतलब बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम यानी कि कीबोर्ड माउस वगैरह को रेडी कराने का काम किया जाता है। साथ ही साथ ये सारे काम किसके द्वारा कराए जाते हैं, तो ROM के द्वारा कराए जाते हैं और उस टाइम पे ROM हमारा काम करते रहता है। साथ ही साथ वो माइक्रो प्रोसेसर को भी रेडी करने का काम करता है। और ये जो टाइमिंग होता है जो कुछ देर तक राउंड राउंड सा मूव होते रहता है Computer System में या मोबाइल फोन्स में भी, डेट टाइम या that process is known as booting process. और इस तरीके से देखा जाए तो ROM हम लोग को ये अलाउ करता है कि Computer को हम लोग ओपन करें, साथ ही साथ ये Computer के ऑपरेटिंग सिस्टम और जो भी इसके इंटरनल या एक्सटर्नल पार्ट्स होते हैं उन सबको एक साथ कनेक्ट करने का काम करता है। अभी तक ROM के कुल पांच प्रकार है, यानी कि M ROM, P ROM, E P ROM, E E P ROM और फ्लैश ROM, जो कि हम लोग फर्दर ROM के ऊपर मैं एक इंडिविजुअल वीडियो लेकर के आऊँगा, उसमें क्लियर करूँगा कि इन सब ROM किस प्रकार के होते हैं और किस तरीके से काम करते हैं। अगले कंपोनेंट की बात करूँ तो वह है आपका हार्ड डिस्क ड्राइव, यानी कि जिसे हम लोग HDD के नाम से जानते हैं, जो कि कुछ इस तरीके का दिखता है। इसमें जो दो जगह होते हैं, यहाँ पे जो है पावर मिलता है इसको और यहाँ से जो है इसमें सिग्नल्स जो है वो देते हैं। ये क्या होता है तो ये मैग्नेटिक स्टोरेज का यूज करता है किसी भी डाटा को स्टोर करने के लिए। साथ ही साथ जो भी डाटा इसमें स्टोर होते हैं उसे हम लोग रिट्रीव भी कर सकते हैं। और ये किस फॉर्मेट में होते हैं तो डिजिटल फॉर्मेट। डिजिटल कहने का मतलब कि जीरो और वन के फॉर्मेट में होते हैं। ये नॉन वोलाटाइल स्टोरेज डिवाइस होते हैं। नॉन वोलाटाइल यानी कि इसमें डाटा जो है परमानेंटली जो है स्टोर करता है। ये पहली बार 1956 में IBM के द्वारा इंट्रोड्यूस किया गया था। हार्ड डिस्क को हम लोग फिक्स डिस्क, हार्ड डिस्क या हार्ड ड्राइव के नाम से भी जानते हैं। ये ऑपरेटिंग सिस्टम के साथ साथ जो भी सॉफ्टवेयर जैसे गूगल क्रोम है, टैली है, फोटोशॉप है या जो हमारी ज़रूरत के हिसाब के सॉफ्टवेयर्स होते हैं उनको, और हमारे कंप्यूटर्स के अदर फाइल्स जैसे कुछ डॉक्यूमेंट्स है, टेक्स्ट फाइल है, वीडियो फाइल है, म्यूजिक फाइल है, इमेज फाइल है, उन सबको स्टोर करने का काम करता है। आज के दिनों में ये दो तरीके के आते हैं, यानी कि एक hard disk drive HDD के रूप में और दूसरा SSD कार्ड आने लगा है, यानी कि सॉलिड स्टेट ड्राइव इनका फुल फॉर्म होता है। SSD की मैं बात करूँ तो वो कुछ इस तरीके का होता है और इसमें भी दो पोर्ट बने होते हैं। ये वाला पोर्ट जो है ये पावर के लिए होता है और ये वाला जो है ये सिग्नल्स के डाटा को सेंड करने के लिए होता है, यानी कि यहाँ से इसके इलेक्ट्रिक पावर मिलता है और यहाँ से जो भी हमारा ऑडियो या वीडियो का फाइल या जैसा भी फाइल है वो प्रोसेसर को दिया जाता है और प्रोसेसर उसे प्रोसेसिंग करके RAM को देता है, जो कि हमारे डिस्प्ले यूनिट पे दिखता है। तो देखिए इसमें बहुत सारे डिफरेंसेस है हार्ड डिस्क में और SSD में। सबसे पहले मैं बात करूँ तो हार्ड डिस्क जो है डाटा को रिट्रीव करने में यानी कि रीड और राइट करने में ज़्यादा टाइम लगाते हैं, लेकिन SSD जो है कम टाइम लगाते हैं। साथ ही साथ SSD का जो सॉरी हार्ड डिस्क का जो है वजन जो होता है इसका ज़्यादा होता है, लेकिन SSD में मोटर का कंसेप्ट या फिर कोई डिस्क का कंसेप्ट नहीं होता है, सो कारण इसका जो है वेट कम होता है। इसमें जो कंसेप्ट है वही डीवीडी जो डिस्क देखते थे उसी का कंसेप्ट इसमें है, लेकिन इसमें मेमोरी कार्ड वाला कंसेप्ट है, जिसके कारण इसमें इसका वजन जो है कम होता है। साथ ही साथ इसमें अब देखिए क्या कहता है कि मैकेनिकल मूवमेंट, यानी कि इसमें मोटर वगैरह लगे होते हैं, जिस कारण ये जब ऑन होता है तो नॉइज प्रोड्यूस करता है, आवाज़ प्रोड्यूस करता है, लेकिन ये किसी तरह का नॉइज जो है प्रोड्यूस नहीं करता है। इसके डाटा की बात की जाए तो ये मैग्नेटिक इफेक्ट के कारण यानी चुंबकीय प्रभाव के कारण इसके डाटा जो है प्रभावित हो सकते हैं, लेकिन इसके डाटा जो है किसी भी मैग्नेटिक इफेक्ट से फ्री होते हैं, यानी कि कोई भी प्रभावित किसी भी तरीके से प्रभावित नहीं होता है। हार्ड डिस्क ड्राइव की बात की जाए तो ये सस्ते होते हैं, लेकिन SSD की बात की जाए तो ये महंगे होते हैं। अगले कंपोनेंट की बात करूँ तो वो आपका है DVD drive R W. DVD drive कुछ इस तरीके का होता है। यहाँ पे ये जो दिख रहा है ये डीवीडी का डीवीडी यानी कि ये डिस्क है और ये वो सिस्टम है जिसमें कि हम लोग डिस्क को डालते हैं। dvd ka full form होता है डिजिटल वर्सेटाइल डिस्क और R/W का मतलब होता है रीड एंड राइट। ये जो है इंटरटेनमेंट और डाटा को स्टोर करने का एक बहुत पॉपुलर मीडियम था, लेकिन आजकल ये पॉपुलर नहीं है। ये डाटा को रीड कर सकते हैं, राइट कर सकते हैं, साथ ही साथ इरेज करके रीराइट कर सकते हैं। यानी कि एक डिस्क में कुछ भी अगर ब्लैंक डिस्क है तो उसे वो रीड करे, सॉरी उसमें राइट करेगा, अगर उसमें कुछ है तो उसे रीड करेगा, यानी कि प्ले करने का काम करेगा। और कुछ R/W वाले डिस्क आते हैं तो उसे ये इरेज करके फिर से राइट करने का काम कर सकता है। पहले ये सीडी के फॉर्म में आते थे, यानी कॉम्पैक्ट डिस्क के रूप में आते थे, जिसका जो है मेमोरी कैपेसिटी या स्टोरेज कैपेसिटी की बात की जाए तो 700 से 800 एमबी तक होता था। लेकिन बाद में ये डीवीडी के फॉर्म में आने लगे, जो कि 4.7 से एट पॉइंट साढ़े आठ जी बी तक का स्टोरेज कैपेसिटी था। लेकिन आजकल जो है पेन ड्राइव और मेमोरी कार्ड के आ जाने से ये अब यूज में नहीं है, यानी कि धीरे-धीरे आउट ऑफ मार्केट होते जा रहे हैं। सबसे आखिरी और सबसे इम्पोर्टेंट कंपोनेंट की बात करूँ तो वो हमारा होता है Motherboard. Motherboard एक प्राइमरी बोर्ड है या फाउंडेशन ऑफ Computer है, जिसके की सारा कंपोनेंट्स जो है इसके थ्रू कनेक्टेड होते हैं और इसे हम लोग M board, M बो, main board, M O D B, base board, back plane board, system board, planar board या फिर मेन सर्किट बोर्ड के नाम से भी जानते हैं। और दूसरी बात कही, कही जाए तो एप्पल्स के जो Computer आते हैं तो उसमें इसे लॉजिक बोर्ड के नाम से जाना जाता है, यानी कि वहाँ पे इसे Motherboard के नाम से नहीं जाना जाता है। ये जो है सभी जो इंटरनल कंपोनेंट्स होते हैं, जैसे RAM है, CPU है या जितने भी हार्डवेयर के कंपोनेंट्स हैं इंटरनल SYSTEM UNIT के अंदर के, उन सबको ये कनेक्टिविटी प्रोवाइड कराता है। अब सबका अलग-अलग तरह का काम होता है और सबको ये एक साथ कंबाइन करके रखता है, कनेक्ट करके रखता है। ठीक उसी तरीके से जैसे हम लोग की माँ घर में भाई बहन फादर सिस्टर सबको एक साथ एक बांध करके रखती है, सबको एक दूसरे से इंटरेक्ट कराती है। यानी कोई बात अगर ब्रदर सिस्टर को नहीं बोल सकता है तो माँ के थ्रू, फादर को आप कुछ डिमांड नहीं कर सकते हो तो मदर के थ्रू। तो जिस तरीके से माँ का रोल होता है एक घर में, उसी तरीके से इस बोर्ड का भी Computer के इंटरनली जो है SYSTEM UNIT में वर्क होता है। So that the name of this board is motherboard. हर एक Motherboard में चिपसेट होते हैं जो कि कलेक्शन होता है कंट्रोलर्स का और चिप्स का। साथ ही साथ जो है हर एक Motherboard जो है हर एक Computer के साथ, यानी कि हर एक Computer जिसके अलग-अलग Processor या अलग-अलग RAM आते हैं, उसके साथ ये जो है सेट नहीं करते हैं, यानी कि मॉडल चेंज होने पर RAM के मॉडल या प्रोसेसर के मॉडल पे चेंज होने पे motherboard भी अलग-अलग प्रकार के आते हैं। तो दोस्तों हमारा जो नया वीडियो होगा वो होगा प्रोग्रामिंग लैंग्वेज सी, यानी कि इंट्रोडक्शन टू सी। सी एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है जो कि आप जानते होंगे और हफ्ते में तीन से चार दिन अब आपको सी के भी वीडियो मिलेंगे और बाकी के दिनों में आपको फंडामेंटल्स के तो वीडियो मिलते हैं और मिलते ही रहेंगे। कभी-कभी ऐसा भी हो सकता है कि दोनों ही वीडियो साथ-साथ आपको मिलेंगे। तो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करते हुए नोटिफिकेशन बेल को दबाकर ऑल पर क्लिक करें। साथ ही साथ इस नोट्स का यदि पीडीएफ पाना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स से आप डाउनलोड कर सकते हैं। वीडियो देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।